यशो मती महिया के नंदे लाला चटाईयों को युद्ध में परास्त कर दियो और रक्त रंजित कर दियो और सीता महिया को लेकर उड़ गयो और जे सब जानकर स्री राम ने कही झाँ झाँ झा ऐसे ले, ऊच्स्वार्ण पालता मनस्ला झाँ, झाँ झाँ झाल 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 यह सब क्या है? क्वामी! स्वामी! स्वामी! किसने किया है? स्वामी! स्वामी! पिछली बार बच गए थे! इस बार नहीं बचेंगे! महिया देख रही है! मैं राम कता सुनकर स्वेम को रो नहीं पाया! अब आप और मत पसाओ मुझे! बलकी आप तो मनाओ महिया को! ताकि यह मुझे खड़ से बाहर जाने दे! पोनो भी? जे धनुस्तान के खड़ो हैं, आप हाथ जोड़ के खड़े हो! जे सब चल क्या रो हैं? फस गए दोनों! अब आप ही संबालो! मैं? मैं कैसे? आपने ही हाथ जोड़ा था! अब समझाओ मैया को! अरे पर भावक तो तुम भी हुए थे! तुम समझाओ! कोई कच्चु मुझे भी बताएगो! क्या चल रहो है? बोलो जी! सोचो मत बाबा! संबालो! बताओ भी! शियावर राम चंद्र की! जै! जै! जै आपस में कौन सी खिचडी पका रहे है उदोनों बाबालला? तुम में भूल की है सोदा? क्या भूल? तुम में कही ना के हमारा काना राम जी की तरह ना दीख तो! और देखो इतना अच्छा भी ने कियो काना ने! बहुत बढ़िया काना! एक पल के लिए तो ऐसा लगो! अनो स्री राम स्वयम क्रोध में आ गए हो! इसका अर्थ जे है ति आप दोनों राम नीला कर रहे थे! पर लल्ला, एक बात तो बता, तुझे कैसे पता चलो कि अब राम जी धनुस्बान उठाने वाले है? बोल! यह सुधा, कितनी भोली हो तुम! अरे, इतनी सीधर भूल गई! कितनी बाहर तुमने लल्ला को रामायन सुनाई है! तो अभी नहीं कर रहा था? पर जे, इस आयूम में इतना अच्छा भी नहीं कर रहा था? अरे, तुम्हारा ही तो लल्ला है! मेरा कहने कार तुझे है कि तीवर बुद्धी, पृतिभावान है तुम्हारा लल्ला! तो जे बोलो ना कि मैंने अपने लल्ला को अच्छी सिक्सा दिये, अच्छे संस्कार दिये हैं? बिल्कुल दिये हैं, पर इसे हम संसारिक सिक्सा ना दे बाए, असुदा! और इसे वो तब तक ना मिलेगी, जब तक ये स्वयम अपनी द्रिष्टी से संसार को ना देखेगो! ये सुदा, सोचो जब ये बाहर जाएगो तो नदी पहाड, पसुपकसी, खेत खलियान कितना कुछ देखेगो! पास-पास के बातावरन को समझेगो! अपने मित्रगणों के साथ खेलेगो, उनहीं की तरह मुक्त होकर! कितना अच्छा लगेगो इसे, कितना कुछ सीखेगो! मेरा तो माननों जय ही है के अब तुम्हें लल्ला को बाहर जाने की अनुमती दे देनी चाहिए! ताकि आज जो हूँ, वह फिर से नाओ! पर क्या यसोधा, तुम्हें चाहोगी कि हमारा लल्ला जीवन भर ऐसे घर में बैठो रहे? या जब भी कहीं जाये तो ऐसे ही वापस आये जैसे आज आयो है? बताओ, यही चाहती हो तू? तू इसे अपने सखाओं के साथ खेलने दू? अपनी दृष्टी से ओजल होने दू? अपने स्वर और धूरी के बंधन को समाप्त कर दो या सोधा! जब यह संसार को स्वयम अपनी दृष्टी से देखेगो तब ही इसे उसके बारे में पता चलेगो तब सोचो इसे कितना कुछ नया सीखने को मिलेगो तब ही होगो इसके संपूर्ण ब्यक्तितों को बिकास आप ना ऐसी गोल-गोल बाते करके अपनी बात मनवा ही लेते हूँ लल्ला कल से तु अपने सखाओं के साथ पाहर खिरने जा सकतो है यह हुई ना पार आप अच्छी हो मैया और आप भी बहुत अच्छी हो बाबा तो भी बहुत अच्छा है मेरे लल्ला मेरी मनो कामना पूरी करने किरे धन्यवाद ना रहा हैं तो तो जेहिल सेस मांग रहा था पुजा के समय हां राप्ती स्वामी ठीक तो है ना बैद जी का कहना है सुभा तक प्रतिक्षा करने होगी उसके बाद ही कुछ बता पाएंगे वो बाबा बाया मुझे सच्ची में बार जाने तो देगी ना यासंका तो मुझे भी है काना कि कहीं तेरी मैया का रिद्धा परिवर्ता ना हो जाए ताना जी ले रख ले जे क्या है कच्छो अधिक ना है भल रखें पर भलकी क्या हो सकता है निकटी तो जारो है भूग लगे की तो आए जाएगो इसे अचानक से भूग लगी आई तो और इत्ती के जे नियंत्रन ना रख पाया तो रहने तो बाबा मैया का प्रेम उमट रू है क्यों के चक्कर में कई मुझे भी ना रोक दे हाँ हाँ उचुत है काना ले जाए ले जाए रोक रोक क्या होगो मैया मैं तुझे जाने ना दे सकती जो सोचा था वाई हो और यो है रोक चा क्यों तेरे दाओ को तो आ जाने दे तुझे अकेले ना जाने दे सकती मैं चलता ना मैया अब तो जाओ हाँ जा पले छोड़ो तुमे या फिर तुझा पाऊंगो हाँ जाँ काना किसी अपरेची से बात मती करियो और अपने दाओ के साथ ही रहियो अरे तुम कहां चली मौल अल्ला श्यल्ला को जाने दो देखो यह सुदा यदि आज तुम उसके साथ चली गई ना तो काना सदैव तुम्हारे आचल पर निर्भर रहने के लिए विवस हो जाये अपनी आचल की छाओं से बाहर निकलने दो उसे थोड़ी दूब भी आवसक होती है ना स्वास्ते के लिए है यद आचल के लिए यह तो बहुत सुन्दर है किसका अच्छा लग्यू है ना दाउप वेसे यहना ते खेल का इस्थान जा सब जंद खेलने आती है पर अभी तक तु यहां कोई आया ही ना क्योंकि का ना अभी तक तुने किसी को बुलाया ही नहीं ओ हाँ श्रीदमा वसंता वसंता कहा गो अरे ऐसे भाग के आने की क्या हो सकता थी जोर दिया कैसे अब मैं तुम सब के साथ कई भी खेलने जा सकते हूं जेव वीनापाद लगता है स्वामी के जेतना वापस लोट रही है यह जो तो मैं बाहर जा रहूं क्रिष्णा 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 जता मुदारा प्ष्लम प्ष्लम अरिक्ष्लम प्ष्लम झाल झाल कि आतो गोई अब खेले क्या मैं भी वही सोच रहा हूं कि क्या खेले किसे ठूड़ रहो कारा हम सब तो यह ही है कि आतो है मुझे अहलो दे नना आज लाला को कि तुम्हारे लिए तो बड़ी कठिना इसे भीता को जेतन अधिक मुस्कुराने क्या मैं सकता ना है मैं ठीक हूँ और ऐसा भी ना है कि मेरा किसी कारे में मन ना लगड़ा वो तो छोटी-मोटी भूल हो जाती है न कभी-कभी चोटी मा किस मुरेती आ रही है ना मैया का घर पे मनना लगड़ी हूएगो ना ना अधिसे ही तुमारे लिए कुछ विशेस बना रही होगी तो हम भी कुछ विशेस बनाएं तो हम भी कुछ विशेस बनाएं पहले खालो फिर बोलो गुकुल कर राजकुमार आज पहली बार बार खेलने आयो है इसका महल बनाते हैं हाँ उत्तम विचार बढ़ान दाएगा महल बनाने से पहले भूमी को समतर करना पड़ेगो हाँ तो चलो मैं करूप मैं करूप करूप पहाँ कर लो पहाँ झाहाँ झाल वारी सुरी जारी तुझाल वारी बारी तुल्वी? झाल पारी महाराज, आप ठीक तो है ना? स्वामी, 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 स्वामी. मैल मनाना आरंब करते हैं और अब हमें रेती आवशकता होगी. मैं लेके आता हूँ. मैं ले आयो! मैं लेके लेके आता हूँ. झाल, झाल, झाल.